हेलो गाइज अस्सलाम अलेकुम रह्मतुल्लाह वबरकातु आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में तहे दिल से स्वागत हैं तो फाइनली आपके सामने एक सुजुकी डिमैक्स लेके आया हूँ जो के 2023 का मोडल है यानि 2022 का मोडल है तो इसका डैजबोड खुलने जा रहा गारी चालू कंडिशन है सब कुछ बड़ बढ़ है बस तलाजा लिके जए इसका तो इस वज़े से मैं इसका डैजबोड खुलके तलाजा रिप्लेस करने वाला हूँ तो चलो सबसे पहले बैटरी वायर निकाल देता हूँ और कॉंसल वाक्स खुलना स्टार्ट करता तो चलो बैटरी वायर निकाल के आते हैं आपं तो फाइनली बैटरी वायर निकाल दिया हूँ और सबसे पहले मेरे को ये चीज़े कुलना पड़ेगा और अचीज सुदा पूरा अशम्भेली कुलेगा तो ये वाला पहले खुल चुका इसके बाद इसको खलना अपने का में देखो इसमें काफी सारे सोक्विट लगे हैं ये सोक्विट निकालता हूं मैं तो सोक्विट निकल चुका है इसका इसको पीछे होल्ड कर देता हूं इसके बाद जो है ये पट्टी निकालना चाहते हैं तो निकाल दीजे इसके अंदर इसकुरू है तो इसकुरू मैं ये दोनों इसकुरू खलता हूं ये चीजे भी निकल जाएगा पहले तो चलो इसको मैं निकालता हूँ तो ये चीज़े निकालने से पहले एक किलिप इदर है एक किलिप इस साइट दिया है उसके बाद दो स्कुरू इदर है उसके पार इसके अंदर एक स्कुरू सामने दिख रहे है तो इसकुरू खुलता हूँ मैं तो फाइनली इसकुरू खुल गया है तो अगी अपना निकल गया तो चलो इसको बाहर लेता हूँ तो फाइनली ये बाहर निकल चुका इसके बाद आपने को यह वाला चीज़े खोलना है तो एक श्कुरू तो एपट्टी में से दिया है है यह थ STEVEN कर भयना और एक स्कुरू खुलना है इसके बाहरे दो इसकुरू इसके तो यह सब खोलता हूँ एक इसक्रू यह तो इसब खोलता हूँ मैं तो फाइनल इधर का सब खुल गिया इधर का दूनों इसक्रू खोल लिया अब यह निकल जाएगा इसको एक वैर लगी है तो इसको निकलता हूँ मैं तो फाइनल है इसको निकल दिया पिछे घॉल्ड कर देता हूँ इसको अब उसके बाद में ड़क्ट खोलना अपने को ड़क्ट यहां से खोलने या फिर यहां से निकल के इसको पिछे लेना इस कुरू अगर दिया है क्या नहीं लॉक था तो निकल जाएगा अब उसके बाद अपने को आना है इस टेडिंग के तरफ तो सबसे पहले अपनी एरवेग भी खोल देते हैं एरवेग खोलने के लिए इसमें लॉक दिया हो रहेगा तो माइनस इसको डाल लेने का यह साइज का कि लोग को पोजिशन देख लेना पहले हरह एद अब कर बर बैठ नहीं रहे तो फैनली कि गई यह वाफ mirror लॉक निक लिए इसका आरव लॉक कैसा है यह दुन तो निकल है यहां से पृप क्रेस करेंगे यह निकल जाएंगा इसके बाद यहां से साथ करेंगे कि यह निकल जाएगा मैं दो स्कुड़ा और लगाया हूं इधर भी और यह दोनु स्कुड़ा और सांत में प्रेस करेंगे न तभी जाकर कि यह वाला लोग निकलता है दोनु सांत में प्रेस करना पड़ेगा तभी जाकर कि यह वाला लोग निकलता है तो यह चीजह आप अगर फास्ट टाइम यह वाला मॉडल का डेजबूट खोल ना है तो इसमें सिस्टम कुछ अलग दिया है तो इस तरह के से खोलना पड़ेगा तो चलो फाइनली एरबेक बे निकाल देता हूं खुल गया आपनो यह वह बहुतार अप्ट weakest क्यों ही निकल रहें उसके बाद यह वाला पैनल थो खोल दिया हूं इजिक घुलना उसके बाद यह तो निकल प्रीना और यह वाला टेप निकालना है इसको भब आल के मांस संदर से निकालनाres आपको जल्दी निकलता नहीं है काफे हाड रहता हूँ है तो इसे ही कटाके निकालना आपको तो यह फाइनल यह अपना निंगल चुका है तो अब मेट्र C तरफ के तरफ यह बार खुल दिआ हूँ はい गोर्ण के तरफ आता हूं क्यूंत तो यह दौन के तर निकाल देता हूँ आपको दिकाने लेगे लिला गाया था मैंने तो चलो इसको वापस से स्टेडिंग सीधा कर लेता हूं में अब मेटर का कवर हो गए खुलता हूं यह बोल्ट खुलता हूं तो फाइनली यह 19 का बॉक्स नट है वह खुल देता हूं यह वाला मशीन से खुलना है अपने को तो यह वाली मशीन से इसके लिए अपना यह खुल गया तो यहां पर थोड़ा सा मार्किंग कर देना है अपने को यह वाला बोडी को मेटल को यह वाला बोडी को मिला करके इसके साथ मार्किंग कर देना थोड़ा तो चलो मैं मार्किंग कर देता हूं मैं बस थोड़ा सा मार्किंग कर दिया हूं देख पार हैं स्क्रैच कर दिया हूं यह वाली लाइन ऐसे क्रिक हैं इसके उपर से लेके इधर कर दिया हूं ताकि जब आपन फिटिंग कर रहेंगे तो सीधे बोजिशन में फिट हो जाएगा तो चलो यह वाली सुकिट है लगी तो फाइनली तीनी स्कुरू खोल दिया हूं अब इसको निकल जुगा यह दोनों के दोनों तो पीछ रख देना है इसके बाद एयरवेग क्लॉक्डिंग तो इसका लॉक हो जाता है तो सेम ट्वेटा की गाड़ी के जैसा तो चलो अब एयरवेग सॉकिट निकाल देते हैं क्लॉक्रिंग वाला सॉकिट निकाल दिया हूं सब तो इसमें एक लॉक यहां दिया है और एक नीचे साइट दिया हो रहते हैं अब वह अपस से बैट गया इधर तो यह निकल चुका फाइनल इसको अब दिना है पिछे होड़ अब यह एक लॉग हैड लाइट स्विच वाला भी निकाल देना है अपने को कि एड लाइट वाइपर सुच दोनों निकाल देना है इसमें एक क्लीप दिया है एक खोल के इस उच निकालता हूं तो फाइनल यह लॉग भी इसको इसको लॉग निकाल देहां अब यह इसे लिए अपना निकल चुका तो इसको पीछे व्ल्ड गर दोथा हूँ मैंभी यह मीटर का खोलना है अपने उसके नहीं कुलेगा यह इससे पहले यह वाला खुलेगा अब देखना है इसक्रू है क्या श्कूरू तो नहीं दिख रहाए तो पैले मेटर ही निकलेगा मेटर का माइन इस प्रॉर से कट आना पड़ेगा इसको स्क्रैच बहुत होता है काफी हाड है इसका इसके साथ भी निकाल देता हूं इसको साथ निकल रहा है तो तो चलो इसको निकालता हूं मैं एक हाथ से जम नहीं रहे अपने को तो इसको पीछे होड़ कर देता हूं और इसका जो एक ग्रीन कलर वाला देख रहे हैं लॉक है यह लगा दे वापस से तो फिर उस टेम धूनना पड़ेगा आपको यहां का है तो और एक साइड इदर का निकले यह वाली यह भी लगा देता हूं इसको इस केस में और एक इदर का मिशिंग है नीचे गिड़ा यह कहीं गिड़ा रहेंगा यह तो यह बात में देख लेता हूं यह रही कि एक यह इदर दो कि यह वाला यह दूसरी वाली दूसरी वारी फ्लैप का रहेगा तो इसको इदर लग देता हूं चलो इसको पीछे होल कर देता हूं अब मेटर निका डालता हूं मैं तो टेप का जो सेट अब है ना सिर्फ यह सब लॉक में रहता है ठीका हुआ तो यह जल्दी निकलता नहीं यह वाली लोक जो देख पार है यह वाली स्कूर्ब से प्रैसर डालके निकालना पड़ता है मैं इसको दिखाया है नहीं निकालना अधर तो चलो इसका यह सब के निकला हुआ है इस अब इसमें डाल देता हूं इसके बाद मेटर खुलता हूं मैं तो फाइनली मेटर का चारो इसक्रू खुल दिया हूं अभी मेटर बाहर आ जाएगा देख पार है मेटर भाड़ आ चुका सिर्फ इस में एक ही सोकेट है तो सोकेट को निकाल देता हूं मैं सोकेट भी निकल चुका अब अपने को यह सब स्कुरू खोलना है एक स्कुरू दो डैसबोर्ट का स्कुरू जो है आइ थिंग यह दो भागों में निकलेगा दो भागों में निकलेगा तो देखते हैं यह वाला खुलना पड़ेगा पहले मेरे को उसके बाद जाकर के निकलेगा अपना कंट्रोल पैनल से पहले ये साइट का खुलना पड़ेगा मेरे को इस कुरू ये है खुल के ये वाला सेट अप निकलना पड़ेगा तो चलो उस साइट चलते हैं अपन पहले हईं रोड़ने के बाद ये स्कूरू देख पार रहा है एक इसकूरू ये से और शकम बीश्रू खेल घुला हूं प्रुटा पूलिये कि इस साइड्य का पैनल निकलकेगा संब्यां एक इसकूरू काफी वोले तो इस पहले यह स्कुरू खुल लेता हूं स्वारी प्लस वाला कि दुर है मेरी प्लस वाला कि उसके बाद अपने को खीची नहीं इसको अभी भी डाउट लगड़ा है कि कुछ नकुछ लगा हुआ हो कहीं कि अपने को ऐसी खीच की निकालना पड़े गा यह देख लेते हैं कि अधर कुछ तो दिया नहीं है सब लग दिख रहा है मेरेको अंदर से तो यह खीच के निकल जाएगा तो चलो इसको क्हीचते जड़ा काफी जाम है तो इसको डार से मेरे को कटा के निकालना पड़ेगा तो चलो इसको मैं निकालता हूं कटा के तो काफी ताकत लाया करके खीजना पड़ा तभी जाकत के निकला आई है तो देख पार हैं इसका सब लॉक इधर मौझूद है तो इसका लॉक निकाल के इसमें डाल लेता हूं जित्ता भी लॉक है तो फाइनली इधर का तो सब खुल चुका अब अपने को एयर बैक का जो है ना दाइस बॉर्ट से जो लगी है बारे नंबर का एक दिया है और यह वाला फेज दिया है यह वाला फेज यह सलाइट करके निकलेगा यह यह भी निकल चुका अब नीचे आजाते हैं अपन नीचे से पहले एदर कंट्रोल पैनल खुलना पड़ेगा सबसे पहले फिर उसके बाद यह वाला चीज़े खुलेगा यह वाला तो कंट्रोल पैनल में दो स्कुरू लगी है दोनों अब इसमें केबल वाला सिस्टम आया गया अब देख पार है यह रही केबल वाला सिस्टम यह काफी हद तक परेसानिया देता है केबल वाला सिस्टम का तो अब उन देखते हैं चलो इसको पहले निकालता हूँ मैं फिर बताता हूँ मैं क्या करता हूँ इसमें केबल वाली केबल का सिस्टम को क्या करता हूँ तो हो गाइस फैनली इसको यहां से निकाल दिया हूँ बटन को लास साइड में ले करके इसको यहां से निकाल दिया हूँ आपको यह चीज़ा याद रखना है कि लास साइड में बटन लिया था और उसी पोजिशन में लाके फिटिंग करना है सेम इसका लास साइड में ले ल आउटसाइड येर वालग केबल यहां से निकालना पड़ेगा अपने को दिखनी रहा हूंगा I think उसके बाद यह रही सोकेट ब्लोड का एक हाट से खोलना परसेबल नहीं रहता है लेकिन फिर भी कोशिस करता हूं मैं खोली दिया अब यह कंट्रोल पैनल को बहा ले लेता हूं कि यह कोई वैर में जाके तो फज़ गया अब निकल चुका यह हो गया अब उसके बाद यह चीजे निकलेगा अपना यह देख लेना है दो इसकुरू लगेगा तो नहीं है वो चीज चेक कर लेना नहीं लगेगा तो अब इसको खीच के निकालते हैं यहां का स्कुरू निकाल दिया हूं इसको पहर है यह निकल चुका इधर भी चेक कर लेना है इसकुरू तो नहीं है कहीं लगा हुआ ने तो पाटकन के बाद में तूट जाएगा कितना मट्टी भाड़ा है इसमें निकल चुका अब यह दो सोकेट है इसका निकल गया और यह यह लोक जो है निकाल देना अभी याद से बाद में फिर ढूंडना ना पड़े आपको यहां का निकल गया यह लोक तो चले इसको निकाल देता हूं मैं कवर भी लोक में बैठा हूँ अड़ेता है सब एक लोक ची निकल गया है इसका इधर और यह किदर तो हैसी सुड़ार से कटा के निकल जाता है यह उसके बाद चलो आप बाकी यह वारा नंबर और यह डैश्बोड का इसकूरू जितना है से वह खोलता हूं मैं एक यह कटक है यह स्कूरू खोलने के बाद यह डैश्बोड दो भागों में निकलेगा इसका तो देख पार हैं इधर से हिल रहा है उपर वाला और यह लॉक में रहेगा इधर और यह फॉर इंडिगेटर की सोकेट तो चलो उस साइड को जिस कूरू बाकी है उस साइड का खोलता हूं हूं है तो अब इस साइड आ चुका हूं है इस साइड का भी एक लोग यहां है और सबसे पहले यह स्कूरू खोलना है अपने को है तो वह स्कूरू खोल देता हूं मैं इसको ड़ाव इदर है अब इसको लॉक दिया हुआ रहता है इसमें ऐसे खीचने आपको आउट इसके निकल नहीं रहा है कि आपको खीचकी निकालना है तो माइनस इसको ड़ावर से जड़ा मैं कि दिखाने की कोशिश कर रहा हूं आपको तो देख पा रहा है यहां से यह निकल चुका अब एक लोक यहां रहेगी यह निकल चुका देख पा रहा है और यह फूर इंडिकेटर की सोकिट निकाल देना है अपने को याद से हैं यह फिर देख लेना है कि इसको वाइडिंग कहां जा रहे है वाइडिंग हरनेश यहां आ रहे है यह वाली तो इसको सोकिटी निकाल दिया मैं यहां से तो अब देख पार रहे हैं अनुग निकल जाएगा यह तो चलो इसको निकालता हूँ मैं बाहर अनुग करना पड़ेगा फिर डैश्बूर निकलेगा तो बाकी सब इसकुरू दीख रहा है मेरे को सब इसकुरू खोलता हूँ मैं कि फिर दिखाता हूँ आपको तो फाइनली अब सब इसकुरू खोल दिया हूँ देख पार है यह हिल्ड है तो चलो इसको बाहर निकाल देता हूँ मैं कुछ सौकिट विगिट रहेगी किदर इधर उधर तो देख लेना आप एक सौकिट के लिए यहां दिया है इसको खोल देता हूँ पर बाखी सब बाहर बाहर निकालता हूँ मैं तो फाइनली देख पर उपर का कवर भी निकाल दिया हूँ अब मेरे को एंगल खोलना है एंगल के साथ Climate Control Unit आएगा या नहीं आएगा या फिर मैं इसको एंगल को अलग ही खोलूंगा तो क्या करता हूँ वो चीजें आप खुद देख लीजएग तो चलो फिर मैं इसको खुलने के लिए लग जाता हूँ तो फाइनली इसमें मैं सबसे पहले ये डक्त निकाल देता हूँ क्योंकि अपने को इंगल अलग निकालना है और क्लाइमेट कंट्रोल यूनिट अलग निकालना है तो इसके लिए सबसे पहले मेरे को इस्टेरिंग को नीचे ले लेना है तो इस्टेरिंग नीचे लेता हूं उसके बाद बाहर से जित्ते भी 12 नंबर या 13 नंबर जो भी दिया है इसको खुलता हूं और इधर का तो 12 नंबर है और वायरिंग का जो है सेट अप यह खुलना पड़ेगा यह वायरिंग अलग करना पड़ेगा उसके बाद पीछे तो ये इसके साथ ही आएगा इधर खुलने के जरूरत नहीं है यह वाला वाइडिंग अलग कर देना है अपने को यहां से यह तो अलग है यह पहले से इसके बाद यह बोल्ड खुलना है क्लायमिट कंट्रोल यूनिट का जित्ता भी बोल दिय में इसके बाद यह अलग करना है कि इसको भी अलग करना है कि यहां से सॉक्रिक निकाल देंगा तो भी चलेगा त्वी इसके बाद यूदर गया है उसके बाद यह एड़िक वाला इस साइड का बता रहा हूं और उस साइड से जो है अपने को ज्यादा कुछ खोलने की जरूत नहीं है ब्लोर की और यह एक सिंगल सोकेट रहेगा इतना बड़ा वाला जो दीखिर है वो खोलेंगे निकल जाएगा तो चलो यह सब मैं खोलता हूं जितना मैं आपको बताया त तो घाइस इधर से इस साइड से यहां से सब कुछ खुल चुक है आप न तो सबसे फढ़े स्टरिंग बॉक्स तो नीचे लेल या हूं यह दो आगए रहता है बारा में लासा उसके बाद बस इतना है काफी और ये सारी सोकेट खोलना पड़ा मेरे को उसके बाद ये वाली सोकेट इसके बाद ये मोडूल को इधर ही रख दिया हूँ और इधर से सब 12 नमबर एक दो बाहर से है एक अंदर से 3 उसके बाद ये ऊपर वाली सोकेट खोलना पड़ा और इध one-bag वाली socket नब चलते हैं उधर, उधर से क्या-क्या खोलना पड़ेगा, ये दूनुग किलिप ज्क्राइसे क्लाइमेड ची मेरे JOHN blond किलिप निगा लएंग उस के बाद इस साइट चलते हैं अपण ये दसनुबर खोलना पड़ेगा उस साइट जलके फिर दिखाता हूं है आपको तो फाइनली इस साइट से यहां पे एक दसनमबर था वह खुल चुका हूँ और यह वाली वाइडिंग मैं consistent का socket लोर का socket और यह वाला socket यहां से खूलना पड़ेगा यह बड़ा पूरा पुलना पड़ा तो चलो अब एंगल को मैं बहाल देता हूं बहाल लेकर के फिर दिखाता हूं तो फाइनली एंगल निकाल दिया हूं देख पार है अब अपना क्लेमेट कंट्रोल यूनिट निकालने के लिए अपने को अंदर से तो कुछ भी नहीं है जो भी यह बहार से ही एकस्पेंशन वाल और हीटर पाइप बस और कुछ नहीं है तो चलो बहार चलते हैं बहार चलके मैं आपको यह देख पार है हो इसे एटर पार है वीटर पाइप के वाला है कि एकस्पेंशन वाल दोनु खोलना पड़ेगा अपना क्लेमेट कंट्रोल यूनिट निकल जाए तो अपने दर अपना climate control unit निकल जाएगा तो चलो देखते हैं निकालते तो देख पा रहे हैं यह वाला जो है ना यह जो setting रहती है ना इसका बहुत पेकार setting रहती है अगर इधर से खोल देना इसको setting करने में काफी time जाता है बस बॉक्के और कुछ नहीं तो चलो इधर से मेर पाइप निकाला नहीं था मैं sorry water pipe यह ड्रेन पाइप निकाला नहीं हूं कि नीचे दिया रहेंगा इसका इस साइड या इस साइड दुरू में से कहीं एक साइड दिया इधर दिया है यह वाली तो इसको घुमा के थोड़ा सा निकाल दें काफी बैठा है पूरा jam है निकल गया अब अपना climate control unit निकल जाएगा और एक 10 नमबर नीचे खोलना बाकी है मेरोको बस यह खोलता हूं और climate control unit देख पा रहें पूरा हिल रहा है बस यह 10 नमबर लगड़ है अपने को तो इसको खोल के बाहर निकाल के दिखाता हूं आपको डैरेक तो फाइनली बाहर निकाल दिया हूं यह रही इसका climate control unit देख पा रहा है तो अब चलो इसको मैं खोलता हूं खोलने के लिए क्या क्या प्रोसेजर है यह रही ब्लोर का setup अलग करना पड़ेगा पहले मेरे को फिर यह वाला चीजा अलग करना पड़ेगा यह वाला चीजा अलग करना पड़ेगा तो चलो मैं इसको ब्लोर का setup पहले अलग करता हूं तो ब्लोर का setup अलग करना के लिए यह वाला डक्त खोलना पड़ेगा पहले मेरे को एक श्कुरू है इदर फिर खोलूँगा यह और यह को लंगा तो ब्लोर का setup अलग हो जाएगा तो इसको मैं अलग करता हूं तो फाइलेलि यह खुलने के बाद यह दोनों स्कुरू खोला यह अलग हो गया अब यह यह अपने को काम है एक एक टेटर कोई खुलने की तो जरूरत नहीं है ऐसा लग रहा है मिरोको पहले यह सब इसक्रूग कोलके यह वाला पर्शन बाहर निकालता हूं तो फाइनल इसका इसक्रूग सब खुलने के बाद यह अलग हो गया अपना देख पा रहे हैं कि यह रही इवापरेटर कोई इसको है पीछे सेंसर लगा अब देखते हैं इसमें लिकेज का अब दीला वगरे तो दिखनी रहा कहीं से भी कि आइटिंग इधर से रहेगा लिकेज कि इधर गर्मी इतनी पड़ती है कि ऑईल वगरे अगर रहता है काफी टाइम से अगर एसी चालू बंद रहता है तो सूप करके यह एक्जोप कर लेता है पर इधर ही लग रहा है मेरे को तो इसको कैंसल करता हूँ अब नया वाला दिखा देता हूँ मैं आपको यह रही नया न्यू और इसनल है कंपनी से आया हुआ माल है यह तो जब सबसे पहले मैं इसको ज़रा मट्टी हो अगर इसका क्लीन कर देता हूँ क्योंकि बाद में इसा बर्चन कर सकता है अभी खोला हूँ तो इसको क्लीन कर देता हूँ तो चलो क्लीन करके फिर इसको फिटिंग करता हूँ तो फाइनली नля फिटिंग कर दियां इसका सेंसर लगा दिया हूं इदर तो चलो अब इसका cover लगाता हूं उपर तो फाइनली proper तरीके से fit हो चुका हूं देख पा रहा है सब proper तरीके से के चलो अब इसको मैं का गाड़ी के अंदर डालता हूं करें का धो फैणनली है rebuilt का है ग्राइट लाट्र उनिट डाल दिए आएंगल लगाने के अब यहीं आपको बाहर का फेटिंग करना है क्यूंकि अंदर से कुछ दिया नहीं है climate control unit तो आप उदर से लगाएंगे heater pipe हो गए रहे तो यह फिर वापस से अंदर आ जाएगा तो लगेगा नहीं पहले angle बेठा देना है उसके बाद जाकर के कुछ करना है आपको तो चलो angle बेठा देता हूं मैं तो फाइनली angle बेठा दिया हूं अब मैं चलता हूं बाहर बाहर का फिटिंग करता हूं expansion वाल के पास का joint और heater का बात भी करेंगे क्योंकि अभी अंदर लंबा गाम है पहले expansion वाल का joint फिट कर देता हूं और उसके बाद pressure मारता हूं उसके में pressure मार के छोड़ देंगे इसको hold कर देंगे कि pressure सही रहता है या फिर ड्रॉप होता है तो चलो पहले लगाते हैं इसको तो फाइनली इदर प्रोपर तरिये से हैं फिट हो चुका सब expansion वाल हीटर का pipe और ये low वाले में लगा दिया हूं और ये high वाले meter में से connection कर दिया हूं क्योंकि अपने को pressure मारना है और ये वाला line compressor में है प्रेशर वाली line में तो इसको on कर दिया है प्रेशर बर रहा है देख पा रहा हूँ कि तीन सो का pressure मारें गया है कि क्लारिटी तो नहीं देख रहा हूंगा आपको तो तीन सो के आने वाला है तो इसको बंद कर देता हूं अब यहां से off कर देता हूं अब इसको होल्ड कर देता हूं में यहां से खौल देता हूं अब इसको होल्ड करके छोड़ देता हूं कि तीन सो पे बड़बढ़ है और देखते हैं ड्रोप हो रहा है क्या नहीं pressure तो चलो अंदर जलते हैं अंदर फिटिंग करना के लिए तो अंदर अपना एंगल होगर है सब डल चुका है क्लाइमेट कंट्रोल होगर है सब डल चुका है अब मेरे को धिरे धिरे फिटिंग करना है तो चलो यह सब मैं फिटिंग करता हूं तो गयारी एंगल को जिता भी वायरिंग घुला था सब प्सरींग हो गया अब अपने को नीचे का डाश्बोट डालना है तो चलो नीचे का डाश्बोट डाल देताूं तो फाइनली डेसबोर्ड उपर वाला भी डज़ चुका है देख पार हैं तो गाइस मैं एक ची यहां पर बोल देता हूं आप पहले जो पार्ट खोले थे ना उसको यहां पर लास्ट में करना पड़ेगा यानि बोले तो जब इसको डेसगोर्ड निकालने से पहले जो वाला पार्ट खोले थे मैं पहले सबसे लास्ट में इसको खोला था तो लेकिन पड़ सबसे पहले इसको मेरे को लगाना पड़ेगा कि वैसे step by step by step by लगाना पड़ेगा यानि पहले जो खोले थे उसको पहले बाद में लगाना है आपको पहला टेप खुला था मैं इसका तो इसको बाद में लगएगा क्यों क्योंकि अगर टेप लगा दिए तो यह वाला चीजह नहीं बैठेगा मेरा तो उससे पहले जो डैसबोट खोलने के लास्ट में जो खोजा था उसको पहले लगाना पड़ेगा तो चलो यह सब फेटिंग करता हूं मैं तो फाइनली अंदर उस सेट का तो सब पूरा फेट हो चुका बस अपना टेप बैठाना रह है तो देख पार है प्रेशर अब तक का होल्ड है तो आप प्रेशर छोड़ देता हूं अब इसको वेक्टिमिंग में राल देता हूं तो यह लाइन चेंज करना पड़ेगा में अब इसमें लगाना पड़ेगा अब यह ओला ओपन कर देता हूं यह क्लॉस कर देता हूं कि आप यह लो वाली लाइन का आप कॉंप्रेसर चालू कर देता हूं तो देख पार हैं विक्टुम हो रहे हैं तो दस मिनट विक्टुम होने देते हैं और जब तक आपने चलते हैं अंदर अंदर का फिटिंग करते हैं सब अंगे तो वह यहां तो गाइस फाइनली प्रोपर तरीके से पूरी गाड़ी फिट हो चुकि आँ देख पार बस अपना एर्बेक लगाना बाकी है पुछक नना बाकी है इसको पुछक कर दिया यह भी लग दिया कि सब सही हो गया सब फिट हो गया तो चलो जड़ा बाहर चल समय टो किरके हो घो मगत हो गया रहेंगा योग साय कोम्रेंग håं घ्रतका की टीट हो गया लेंगा और इसके बाद हिए से खोल देता हूं मुपरेसर ऑफकर देता हूं और कंओ गैस के बतला में लगा लेता हूं इसको कर दो कर देता हूं और इसको पड़टी मार देता हूं और दूसरा बैटरी वायर लगा देता हूं मैं और अंदर से गारी चालू करके फिर फिरियोन मारेंगे आपन तो चलो बैटरी वायर यह सब काम कर देता हूं मैं तो बैटरी वायर लग चुका अपना और गैस का बाटला पल्टी मार के लग दिया हूं अब चलो अंदर चलते हैं गारी चालू करता हूं तो इंशन ओन था अपना इसके वैसे लाइट वायट दिखा रहा है आप करता हूं चलो आप चालू करता हूं गारी निट्रल देख लेता हूं निट्रल कर दिया कलच दबा दिया हूं गारी चालू हो चुकी है कि देख पार हैं बस सीडवेल्ट टायर प्रेशन लाइट जो के पहले से भी आता था और फ्यूल का लाइट बस इतना ही आ रहा था तो चलो जड़ा मैं एसी आउन कर लेता हूं यहां से तो यह आउटसाइट का चेक कर लेना बड़ो बड़ चल रहा है यह चेक कर लेना सही है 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 एट रोला सही होगा उसके बाद ऐसी ओन कर देता हूं मैं और चलो आप बाहर चलते हैं गैस वह द्रेंट करता हूं इसमें कि अ यह लाइन यह से तुली है तो इक पर हम जो को आफ है जो को क्या सकारदा हम अब रेका चलू हो लिए तो चलू इसमें मैं फूल गया चार्जिंग कर लेता हूं और अंदर कुलिन कंप्रेचर दिखाता हूं कि पुलिन कंप्रेचर इसका कितना आता है कि तो गाइस सबसे पहले में एक चीज दिखा देता हूं यह जब फूल हो जाएगा ना यहां पर इस दिलास दिया हुआ रहेता है जोण कर रहा हूं का यह देख पार है यहां यहां पर अभी गैस का बबल साथ हरा है तो उना दो लगाश्म होगान है जब पूरा किलीन हो जाएगा फिर गैस यहां से में गैस छोड़ रहा हूं आप देखिये यहां पर देखिये अभी भी बगल साहर है अभी भी गैस पूल नहीं हुगा इसमें जब यह पूरा किलीन हो जाएगा जब कर दो किलीन हो को किलीन से यहां जो जाएगा किलीन गूरा की जाएगा तो अभी देखिवा रहा है किलीन होने को हाएगा तो यहां पर देख रहे हैं, पूरा क्लीन हो चुका है, जाड़ा भी बबल नहीं आ रहा है, तो यहां से आप चेक कर सकते हैं, गैस हुल हुआ क्या नहीं हुआ, चलो अब अब अंदर चलते हैं, अजीन कंपरेचर हो गड़ है, मैं आपको दिखाता हूँ, तो फाइनली गारी के अंदर आ चुका हूँ, अब देख पार है, पूरा गारी चिल्ड होड ही है, लेकिन बड़ आपको वहां से समझ में नहीं आएगा, तो इसकी वेसे मैं थर्मामेटर यूज करके आपको दिखा रहा हूँ बस, तो थर्मामेटर अन कर चुका हूँ, कुल क्लीन हो जाएगा, आपको मालूम ही नहीं पड़ेगा, वहां से कुछ शर्कुलेशन हो रहा है, इधर से उधर जा रहा है, आपको कुछ मालूम नहीं पड़ेगा, जब मालूम नहीं पड़ेगा, तो समझ जाना कि गैस फूल हो चुका है, तो बस यही सब चीज़े है कि मैं आपको दिखा रहा हूं बस बाकी और कुछ नहीं और यहां से भी रिटन लाइन से भी आप चेक कर सकते हैं कि गैस फूल हुआ क्या नहीं है middle line से भी चेक कर सकते हैं high pressure से भी चेक कर सकते हैं बहुत सारा तरीका है gas full हूआ क्या नहीं हूआ चेक करनेगा तो outside का air बन रखना कभी भी एसी चालू रखोगे तो क्योंकि outside का air आएगा न तो outside air काईशा रहता है बाहर की climate का air पर जब मिक्स होगा ना तो तुम्हारे कुलिंग में एफेक्ट करेगा कुलिंग होने नहीं देगा तो देख पार हैं 5.8 पर आ चुका है कुलिंग 5.9 6.1 6.2 अभी भर रहे हैं ट्रीप मारा रहेंगा कॉम्प्रेसर 6.4 6.6 इसे पर आ रहा है यहनि कुलिंग बरॉबर हो रहा है इसका तो गाइस और कुछ नहीं बस यह सब चीज़ें चोटी मोटी जो मुझसे हो रहा है इस सब चीज़ें बस आप लोगों को दिखाने हैं और बताने हैं और आप लोगों को कोई काम है फसे ना इसके विएसे बस यह सब चीज़ें दिखा रहा हूं मा क्यों कुछ नहीं तो चलो फिर जब तक के लिए बाई बाई टेक कियर अल्ला हाफीज नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आप उन